उसको तीन
मतलब दिल्ली में पार्टियों के लिए बच के निकलने के रास्ते बहुत हैं। एक हाँ एक दूसरे पर आप डाल सकते हैं आराम से।
बहुत है, रास्ते बहुत हैं।
सुमित सिंघल जी भी हैं हमारे साथ, अजय कुमार पांडे जी भी हैं। अजय जी, मैं आपसे सवाल लेना चाहूंगी, कूड़े का जिक्र किया, लेकिन कूड़े का जिक्र तीनों ही पार्टियों ने अपने अपने मैनिफेस्टो में किया है। आम आदमी पार्टी ने भी कहा है कि कूड़े के पहाड़ हटा देंगे, कांग्रेस ने कहा है कूड़े के कुतुब मीनार हटा देंगे, और बीजेपी की तरफ से कहा गया है कि लैंडफिल साइट को 2025 तक हम हटा देंगे। लेकिन विश्वास की बात आती है, क्योंकि एक ही बात तीनों पार्टियों ने कही है, विश्वास कैसे करेगी जनता?
नहीं, आपने बिल्कुल सही सवाल कहा है, लेकिन मुझे जो दिल्ली दिख रही है कि ये 75 साल से हमारा बोझ उठाते उठाते थक गई है दिल्ली, झुक गई है इसकी कमर और चेहरे पे पड़ी है सिकन। तीनों पार्टियों के संकल्प पत्र की अगर बात करें तो कॉस्मेटिक चेंजेस की बात हो रही है। आज़ादी के 75 साल बाद जब हम विश्व गुरु बनने का सपना देख रहे हैं तो क्या वो भारत वो विश्व गुरु होगा जिसमें दिल्ली शामिल नहीं होगी? इस तरफ इसकी बात नहीं की जा रही है। दिल्ली में इस वक्त संपूर्ण कायाकल्प की ज़रूरत है, क्योंकि यह देश की राजधानी है जहां आधारशिला रखी जाएगी उस भारत की जिसकी बात लाल किले की प्राचीर से मोदी जी अक्सर किया करते हैं, जिसका सपना वो देश को दिखाया करते हैं, उस सपने की मुख्य आधारशिला दिल्ली है। बगल के नोएडा में जो रफ्तार की गति है, जो जेवर एयरपोर्ट आ रहा है, मैं आप सब जनता से पूछना चाहता हूं, उसके आसपास भी ये संकल्प पत्र तीनों पार्टियों का दिखता है क्या? क्या कूड़े के पहाड़ हटा देने से दिल्ली विश्व के मानस पटल पर, विश्व पटल पर
लेकिन ये किसी ने बताया नहीं है कि हटाएंगे कैसे, बस बोला है कि हटा देंगे।
नहीं, हम मान लेते हैं हट गया, तो क्या सिर्फ कूड़े के पहाड़ हटा देने से दिल्ली विश्व के मानस पटल पर नंबर एक सिटी में शामिल हो पाएगी, शुमार हो पाएगी? इसकी चर्चा इस एमसीडी में मैं सुनना चाहता था बतौर दिल्ली का एक वोटर।
नहीं, आपने जेवर का जिक्र किया सर।